आपकी रसोई में भी होंगे ये सारे चटपटे मसाले, चाहे वो हल्दी, मिर्च, नमक, मसाला कुछ भी हो सकता है। लेकिन आपको पता है कि सारे मसाले स्वाद के लिए नहीं डाले जाते हैं खाने के अंदर, लेकिन कुछ और भी कारण है जिनकी वजह से मसाले डाले जाते हैं खाने के अंदर, जिनसे कि खाना स्वाद तो नहीं होता लेकिन पौष्टिक और हेल्थी होता है। तो वीडियो एंड तक देखना बनता है।
Please subscribe for more information.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Power Study चैनल में। आज हम एक ऐसे मसाले के बारे में बात कर रहे हैं जिसको हम खाने में डालते तो हैं, लेकिन ना तो उसका स्वाद के लिए डालते हैं, ना हम उसको किसी महक सुगंध के लिए डालते हैं, लेकिन उसे डालते जरूर हैं, जिसका नाम है हल्दी। भारत के अंदर तो इस्तेमाल होती है हल्दी, हर खाने में लगभग इस्तेमाल की ही जाती है हल्दी, नमक, मिर्च, मसाले तो इस्तेमाल होते ही हैं। अब इसको क्यों इस्तेमाल करते हैं, इसके पीछे एक फैक्ट है। हल्दी को इस्तेमाल करने के पीछे वजह जो है, ना तो उसके रंग को लेकर है, ना उसके महक को लेकर के है, ना उसके स्वाद को लेकर के है। हल्दी अगर खाने में डाली जाती है तो उसके पीछे है साइंटिफिक फॉर्मूला, जो कि हमारे ओल्ड एंशिएंट इंडियन स्टाइल में कह सकते हो आप, पुराने भारत में इस्तेमाल होता था। हल्दी एक जो है एंटीसेप्टिक के तौर पे इस्तेमाल होती है, मतलब उसके अंदर ऐसे गुण हैं हल्दी के अंदर जो कि खाने के अंदर से माइक्रोब्स और बैक्टीरिया को ख़त्म करती है और साथ में एंटी इन्फेक्शन होती है और प्रो मतलब शरीर के अंदर एक एंटीबायोटिक की तरह काम करती है। समझ रहे हो आप, मतलब शरीर के अंदर कहीं कमजोरी है, कोई चोट लग जाए, घाव लग जाए, तो उसको भी ये पूर्ति करती है, ताकि हमारे जो इम्यून सिस्टम है उसको लड़ने के लिए क्षमता प्रवाह, यूँ समझ लीजिए हथियार प्रोवाइड कराती है। भैया देखो, सैनिक शरीर में लड़ते ही हैं, लेकिन उनको हथियार मिले तो वो और अच्छे से लड़ते हैं। तो हल्दी एक तरह से हथियार है जो सामने वाले बैक्टीरिया को या कोई भी माइक्रोब्स को खत्म कर सकती है, इस वजह से उसे डाला जाता है हल्दी का, ये फैक्ट है। टर्मरिक को इसलिए इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि एंटीसेप्टिक, एंटी माइक्रोब कह सकते हो आप उसे। तो कुल मिलाकर इसीलिए हल्दी का इस्तेमाल खाने के अंदर किया जाता है। आप चोट के ऊपर भी हल्दी को लगा सकते हो, दूध के साथ भी हल्दी ली जाती है इसी कारण से, क्योंकि वो इस गुणकारी है और ये एक इंडिकेटर भी है, नेचुरल इंडिकेटर, ये एसिड बेस सॉरी बेस को पता लगाता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। सब्सक्राइब कीजिए Power Study चैनल, क्योंकि सब्सक्राइब करने का नहीं लगता कोई भी पैसा, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए Power Study चैनल को, ताकि हर वीडियो टाइम से आपको मिल जाए और आपको हर नॉलेज पता होनी चाहिए। तो इसलिए वीडियो को लाइक करना कंपलसरी है और शेयर करना है तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा दोस्तों। फिर मिलेंगे अगली वीडियो।